Good morning All India Radio और RAJYSABHA के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। अगर ऑल इंडिया रेडियो के अंदर न्यूज़ की बात करें तो वही कोविड के बारे में बात की गई है, कुछ खास पॉइंट नहीं निकलते हैं। नेक्स्ट देश देशांतर के अंदर जो बात की गई है agriculture infrastructure fund के बारे में बात की गई है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट द बिग पिक्चर के अंदर बात की गई है बैंक के बारे में, इसको हम स्किप करेंगे, कल डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सॉरी आज फिर थोड़ा लेट हो गए, कोई नहीं, डिस्कस तो करना ही है। तो पहली न्यूज़ जो है हमारे पास agriculture infrastructure fund के बारे में। यहाँ पर क्या है कि ये एग्रीकल्चर को किस तरह से बूस्ट किया जाए, एग्रीकल्चर को किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, इसके बारे में मेनली बात की गई है। जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल कैसे ये कम किया जाए। नेक्स्ट यहाँ पर जो है सो सोसाइटी किस तरह का हो, प्राइवेट कंपनी, कंपनी किस तरह से आए, स्टार्टअप फंडिंग किस तरह से हो, ई मार्केट पॉइंट किस तरह से हो। तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल की बात की मैंने, मार्केट सोसाइटी की बात की, स्टार्टअप की बात की, ई मार्केटिंग पॉइंट की बात की। असल में दो करोड़ के ऊपर तक जो सिक्योरिटी, असल में ये आप ऐसे समझो क्रेडिट गारंटी स्कीम होती है, क्रेडिट गारंटी स्कीम। तो इसके सहायता से क्या होता है कि गवर्नमेंट गारंटी ले लेती है कि हम जो है सो इसका रिस्क लेते हैं, आप लोन दीजिए। और इसी, इस कोविड के कारण ऐसा ही हुआ है, तो इसी के कारण इस तरह की बातें एग्री-, agriculture infrastructure fund मतलब फंड को दिया गया है। अब यहाँ पर क्या है, एपीएमसी एक्ट आपको याद होगा, जरूर याद होगा एपीएमसी एक्ट। एपीएमसी एक्ट में बदलाव किया है गवर्नमेंट और इसमें कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के जो लीगल फार्मिंग में लाएंगे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को, क्योंकि किसान को दिक्कत होता है, तो यहाँ पे रिस्क कम होगा और टेक्नोलॉजी बढ़ेगा। और दूसरा जो बदलाव एपीएमसी एक्ट में था, पहले क्या होता था, किसान फार्मर्स जो हैं सो अपने फसल को मंडी में ले जाकर बेच सकते थे, ये एक मंडी है यहीं पर ले जाकर के अब इंडिविजुअल भी बेच सकते हैं। तो यहाँ पर एक मंडी वाले कार्टल बना लेते थे और कार्टल बनाने के बाद क्या होता था, इन लोगों को उचित दाम नहीं मिलता था। तो ये एक अच्छा स्टेप आप कह सकते हो। नेक्स्ट बात करें तो पहला एपीएमसी की बात की बात की हमने, दूसरा वन नेशन वन मंडी, एक मंडी की बात की, मतलब सारा का सारा जगह से एक जगह लेकर के आया जाएगा सारा फूड को और यहाँ से फिर आगे बढ़ेगा। नेक्स्ट स्टोरेज फैसिलिटी, बहुत बड़ी समस्या है, स्टोरेज फैसिलिटी को बढ़ाने की बात कही गई है। एसेंशियल कमोडिटीज़ के अंदर भी जरूर सुधार थोड़ा मोड़ा किया गया है, लेकिन इन सबसे ऊपर, इन सबसे ऊपर समझने वाली चीज़ है कि ज़रूरत क्या है। तो कैपिटल मतलब इन्वेस्टमेंट की, ये इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा, तो ये गवर्नमेंट ने यही इन्वेस्टमेंट बात की है। तो इन्वेस्टमेंट को आगे बढ़ाया जाए किस तरह से, फार्मर्स किस तरह से कोरिलेट हो पाए, तो इंस्टीट्यूशन का सहारा लिया जाए, जैसे कोऑपरेटिव सोसाइटी बना करके, जिससे वो क्या होगा, उनको नई नई टेक्नोलॉजी के बारे में पता चलेगा, न्यू न्यू आइडियाज़ के बारे में पता चलेगा, एग्री, एग्री एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में पता चलेगा। जैसे अभी दो तीन दिन पहले भी हमने डिस्कस किया था, देखो कोरिलेट करो, देखो हमने सीड बॉल का बात की थी। सीड बॉल अभी बहुत ये न्यूज़ में चल रहा है, सीड बॉल। ये सीड बॉल क्या है? अब फार्मर्स क्या करते हैं, धान उगाना है, पैडी उगाना है, तो उसके बीज को पहले ज़मीन के अंदर डालेंगे, वो उगेंगे और उगने के बाद फिर उसे निकाल कर उखाड़ करके मतलब वहाँ से फिर दूसरे जगह वो जहाँ लगाना है वहाँ पे दूरी दूरी पे उस खेत में लगाया जाता है। अब सीड बॉल का कंसेप्ट क्या हुआ कि सीड बॉल के अंदर ही सारा कुछ, उसके अंदर इतना न्यूट्रिएंट्स है कि वो ऑटोमेटिकली कहीं भी रख दिया, डाल दिया जाए, ऑटोमेटिकली वो ग्रो हो जाता है। देखो समय बचा किसान का, किसान को ज़्यादा मेहनत नहीं लगी और इसमें अच्छी क्वालिटी वाले प्लांट भी मिलेंगे। तो इस तरह की टेक्नोलॉजी से किसान फार्मर्स अवगत ही नहीं होते हैं, तो ये यहाँ तक पहुँच पाएंगे। और ये इसमें खास बात क्या है, ये हार्वेस्टिंग के बाद पर इसमें फोकस कुछ ज़्यादा की गई है। हाँ, बिना स्टेट के सहयोग के कुछ भी नहीं हो सकता है, तो स्टेट का सहयोग तो मस्ट है इसके अंदर। कोल्ड स्टोरेज बढ़ाना चाहिए, बात बात कर ये जो प्याज का ऑनियन वगैरह का दाम बढ़ जाता है और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के अंदर जो एक था आप मतलब एक जमा नहीं कर सकते हैं, तो इसको भी बढ़ाया गया है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग नहीं, एपीएमसी एक्ट के अंदर। क्लस्टर्स, क्लस्टर्स को आइडेंटिफाई करना होगा। देखो अभी गवर्नमेंट ने क्या किया है, एक कैप लगाया है कि बैंक को कहा है कि एमसीएलआर से ऊपर आप नहीं रख सकते हैं, जो margin, marginal cost lending rate होता है उससे ऊपर, मतलब गवर्नमेंट पूरी तरह से प्रोक्योर कर रही है किसको, फार्मर्स को। पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम से ट्रांसफ़र किया जाएगा इसको, रियल टाइम मॉनिटरिंग होगी, टेक्नोलॉजी से इंफॉर्मेशन मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, अभी तक डोमेस्टिक मार्केट पे हम फोकस करते थे, लेकिन अगर इस तरह की टेक्नोलॉजी आएगी और इन लोगों को ज़्यादा नॉलेज होगा तो क्या हम इंटरनेशनल के अनुसार, लॉ के अनुसार उन सीड को, उन फ्रूट्स को नहीं तैयार कर सकते हैं जो एक्सपोर्ट भी किया जा सके? तो छोटे-छोटे जो किसान हैं इन लोगों के भी सामान एक्सपोर्ट हो सकते हैं। तो ज़रूरत है टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट की और एग्रीकल्चर को बूस्ट अगर वास्तव में चाहते हैं हम कि 2022 तक, अगर रियलिटी में चाहते हैं 2022 तक फार्मर्स के इनकम डबल हो जाए, तो हमें इस तरह के स्टेप लेने होंगे। ये सारी बातें इस आर्टिकल के अंदर कही जाती हैं। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.